और उलम्पिक में क्वैलिफाई करने वाले खिलाडियों से बात कर रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ दिखाते हैं आपको करने के लिए अन्हें समय निगाला है मैं करूंगा कहलिकि var मुख्यमंत्री की वार्ता करें कलेratos मैं इस o zitten माने मुखमंत्री जी का अब कि टरफ से पुरे प्रदेश के लाडियों की तरफ से आच आद अ Kal ृंधन बंदन करता हो तुकि माने मुखमंत्री जी प्रदेश के जो खिलाडी हैं उनके सम्मान में कोई कमी ना आए तो मैं यह बताना चाहूंगा इस मोगे पे कि सबसे ज्यादा अगर सुन पदक पे धर्राज की बात होती है तो उत्तर प्रदेश का पहला उत्तर प्रदेश राज्य है प्रतिभाग करने पर भी हम लोग दे र रहे हैं तो मैं एक एक करके जो सभी हमारे प्रदेश के जो दस क्रिस्ट खिलाडी प्रतिभाग करने जा रहे हैं मैं उनमें से एक करके चुकि हमारी जो महिलाएं हैं जो हमारे प्रदेश का और देश का प्रतिदित करने जा रही हैं बहुत हर्स का भी सर है तो मैं सबसे प प्रश्टी रेकार्ड बनाया हैं और रास्टी रेकार्ड बनाने के साथ इन्हों ने ओलम्पिक के लिए क्वालिफाई किया और इस ओसन प्रिये भी बता देना चाहूंगा कि अभी मानी मुखमंत्री जी ने इस वर्स इनको रानी लक्षी भाई पुरुसकार भी दिया था ज चुकि नंबरिंग सिस्टम है, तो जो भी उत्रेस्ट ठिलाडी होगा, उसको जरूर मिलेगा, तो मैं सबसे पहले प्रियंका जी से अनुरोद करूँगा, कि आप आपका जो सफर, चुकि आप सबसे पहले लगनव हास्टल में आई थी जिमनास्टिक में, जिमनास्टिक हास्टल में रहने के बाद आपने अपने को एथलेटिक्स में वो भी वाक रिस में तुष्ट किया, तो अपने एक्सपिरियंस बताए कि आपने इतनी उचाईया कैसे प्राप्त की, में रहती थी जब मैं बारा साल की थी तो उसके मेरा उधर मननने ही लगा था, मम्मी पापा की बहुत याद आती थी घर से दूर थी तो मैं वहां से रो रो के घर पे आगए कि मुझे यहां नहीं रहना है करके, लेकिन मैं वहां पे जैसा हमारा मंतली फिजिकल ट्रैल होता था तो मैं रणिंग में फस्ट आती थी ती तो मेरा महां से अथलेटिक्स करने का अमन करता था, तो फिर मैं घर आगे छोड़ दिया गेम पढ़ाई की, अपना बोर्ड का अग्जाम दिया, यूपी बोर्ड था तो तब बोलते थे कि हाँ, यूपी बोर्ड हाड है तो उसका अग्जाम की तयारी की, फिर टैंथ के बाद में 11 में दोबारे स्टेडियम जोइन किया, तो जैसा कि अभी मेरेट से सबसे जादा प्लेयर्स क्वालिफाई है, तो मेरेट में हमेशा से ही स्पोर्ट का मतलब बहुत सुरू से ही रहा है, तो एक मीट होती थी हमारी डिस्टिक लेवल की, तो उसमें हमें बैग मिलते थे प्राइज में, तो मैंने काफी इवेंट्स को बैग के लिए ही मैंने रेस वाकिंग सुरू कर दिया, तो अभी तक मैं मतलब यूपी से खेलती या रही हूँ और इंडिया भी खेलियू वर्ल्ड कप बगरा तो अभी उलम्पिक के लिए क्वालिफाई करके अच्छा लग रहा है, बागी परदानमंत्री जी ने जो मन की बाद में मेरा जिक्कर किया था कि मेरे बापा रोडवेज में कंडेक्टर है तो लेकिन मेरे बापा भी नहीं है यूपी रोडवेज में क्योंकि वो उसी टाइम पर छुट गई थी तो बहुत प्रोबलम से मैं यहां तक पोची हूँ करके तो काफी समस्या है हर खिलाड करने के लिए प्रदेश वास्यों की और से बढ़ाई देता हूँ दूसरा आज इस संबाद हम इसी लिए कर रहे हैं कि जो भी आप लोगों की समस्याएं होंगे राज्य सरकार उसका समाधान करेगे आप बताईए कि हमारी जो आने वाली प्रतिभाएं हैं इन लोगों को इस फेड़ में क्या करना चाहिए और अभी आपकी जो इस समय प्रस्टिक्शन आपका चला है कहां बैंगलोर में आप प्रस्टिक्शन ले रही हैं इसा बैंगलोर में क्या है कि उसके ह प्रस्टिक्शन आपको होँआ मिल सकता है और उत्तर वर्देस में नहीं मिल सकता है सबसे बड़ा सिंथैटी ग्राउंड मेरेट में अभी तक एक भी इसंथैटी रुसरा कोच इस का होता है जैसा कौच इस भी हमारे जैसे यूपी गोर्मेंड से गोर्में खायर करे कोच मतलब मुझे तो गौरवत्यागी सरते जो मेरिट में है वो मिले लेकिन बहुत से अथलीट्स को है कि कोच भी नहीं मिल पाते है तो मुझे भी पूछते हैं दिदिया आपने कैसे जोइन किया तो उन लोग को मतलब ग्राउंड और कोच फस्ट होता है प्लेयर के लिए अगर ग्राउंड औ के साथ और जिस प्रतिवन्ता के साथ इस फ्रेड़ में अपना एक अस्थान बनाया है वो बहुत परानी यह है अविनंदनी यह है मैं आपको और आपके पुरी परिवार के सदस्यों को इसके लिए इर्दे से वधाई देता हूं सुपकामनाई देता हूं और राज्य सरका आप लोगों को पूरी मदद करेगी मैं खेल विभाग को इसके बारे में कहूंगा कि वह सभी खिनाडियों की बातों को सुने और फिर उस प्रकार की कारियोजना बना करके राज्य के अंदर तयार करें जिससे हमारे खेल प्रतिवाओं को आगे बढ़ने का उसर भी थैंक यू सर एक और था कि जैसा हमारी पॉलिसी है वो काफी टाइम से मदला हम अच्छी है हम नहीं बोल लाए कि बेकार है लेकिन ओलम्पिक्स की तो ठीक है को लेकिन आगे नेक्स येर कॉमन वेल्स गेम्स एशन गेम्स आ रहे है तो उनकी पॉलिसी और अगर हम दूसरे स्टेट की देखे हरियाना की देखे तो जर बोट डाउन आप एक बार उसके लिए भी मीटिंग हो तो अच्छा है क्योंकि आप लोग अपना प्रस्ताव बना के भीजिए जरूर राज्य सरकार उसके बिजरूर विचार करेंगे सर इनकी माता जी और पिताजी है मैं उनसे रोज करूगा कि वो सर आपका सिवान उनकों मिलना चाहिए मझे एक दिन उनके सभी खिलेडियों के अईभावकों को लखनों बुला करके सम्मानित करना है अच्छा होगा कि लखनों में बुला करके उनके साथ सीधे वहीं पर संबाद बनाएंगे और उनका सम्मान भी करेंगे ठीक है दूसरी हमारी जो जैबलीन थ्रोवर है इंडिया की बेस जैबलीन थ्रोवर इसमें अनुरानी जी है इन्होंने अभी हाली में रेकार्ड वना करके इन्होंने अपना उलम्पिक में अस्थान सुरचित दिया मानि मुखमंत्री जी के ही करकमलो द्वारा इनको 17-18 में रानी लक्षमी वाई पुलुसकार भी इनको दिया गया था इस साल इन्होंने 63.24, 2.4 मीटर जैबलिंग थ्रोव करके इन्होंने अपना उलम्पिक में अस्थान प्राप दिया है तो मैं अनुरानी जी से अनुरोद करूँगा कि आप अपने बारे में सबको बताने का कस्तिक करें हाँ अनु जी नमस्ते अनम्यूट कर लीजे नमस्तार सर नमस्ते बताइए कैसे हैं आप तर मैं अच्छी हो आप कैसे हो सर आ मैं बिलुकूर ठेक हूँ अलम्पिक में क्वालिफाई करने वाले खिलारियों से मुख्यमंत्रियों की आदितना अदिस समबाद करते नजराए वीजे कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से ये बातशीत उनकी अभीद चल रही है तमाम खिलारी वीजे कॉन्फरेंसिंग के जरीए जुड़े वे हैं उलम्पिक ज़ा रहे खिलारियों से मुख्यमंत्रियों योगिया दितना अदिस बात करते वे उनका खौस्टर बढ़ाते नजराए इसके लावा उन्होंने ये भी कहा कि इन खिलारियों के अभीभावकों को लखने उबलाकर उनसे समबाद वही पर होगा उन्हें सम्मानित भी वह पर किया ज़ेगा